दोस्तों, मैंने इससे पहले वाले वीडियो में आपको बताया था कि social science six to eight paper को लेकर जो ऑब्जेक्शन वाला क्वेश्चन होगा आपको हम एक वीडियो में प्रूफ के साथ अवेलेबल करवाएंगे। फिलहाल साथियों, मेरे पास आज कुछ क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा नहीं है, चैलेंज करने के लिए हम हिस्ट्री और ज्योग्राफी पार्ट से उठाए हैं। उसमें बता दें साथियों कि चार से पाँच ऐसा क्वेश्चन है जिस पर आप चैलेंज कीजिएगा तो आपका मार्क बढ़ बढ़ सकता है। देखते हैं साथियों कौन सा क्वेश्चन है। आप सभी को पता होगा कि कुछ ऐसे क्वेश्चन हैं जो BPSC के द्वारा गलत लिया गया है आंसर। चलिए हम इसको देखते हैं। साथियों, इससे पहले मैंने कई सारा वीडियो ऑब्जेक्शन वाला पीआरटी का भी अपलोड किया है, उसको ज़रा देखिएगा अगर आप पीआरटी का एग्जाम दिए हैं। और शिक्षक भर्ती bpsc TRE 3 को लेकर हम लगातार अपडेट आपको दे रहे हैं। हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, है ना, और latest update आपको हम इसी तरह देते रहेंगे। साथियों देखिए, जो फर्स्ट क्वेश्चन है मेरे सामने, निम्न हिमाचल तथा शिवालिक के बीच में स्थित लंबवत घाटी को किस नाम से जाना जाता है? तो यहाँ पर हालांकि बहुत से अभ्यर्थी दून लगाकर आए हैं, हालांकि उनका BPSC के आंसर के अनुसार सही भी है, लेकिन जब यहाँ पर देखिएगा दून के साथ साथ आपको यहाँ पर एक ऑप्शन द्वार भी मिलता है। तो इस अगर अभ्यर्थी अध्ययन किए थे, है ना, तो बुक में स्पष्ट लिखा गया है जो निम्न हिमाचल और शिवालिक का बीच का जो लंबवत घाटी है उसको दून भी कहा जाता है और द्वार भी कहा जाता है। इस कंडीशन में आपको इसका आंसर डी हो जाता है। अब इसके प्रूफ के लिए आपको हम नीचे दिखाते हैं, थोड़ा सा देखिएगा। देखिएगा एक बुक का प्रूफ है, निम्न हिमाचल हिमालय के दक्षिणी ढाल तथा शिवालिक श्रेणी के उत्तरी ढाल के मध्य में अनेक चौरस तल वाली संरचनात्मक लंबवत घाटियां तथा कोनधारी वन एवं छोटे-छोटे घास के मैदान पाए जाते हैं, जिन्हें पश्चिम में, देखिए पश्चिम में रहा तो उसको दून कहते हैं, के नाम से जाना जाता है तथा पूर्व में द्वार के नाम से जाना जाता है। उत्तराखंड में बुग्याल तथा प्यार के नाम से जाना जाता है। अगर उत्तराखंड का बात किया जाए तो बुग्याल और प्यार के नाम से जाना जाता है। यही हम अगर देखें प्रसिद्ध दून अगर देखें तो देहरादून, कोटली दून, उसके बाद अगर हम बात करते हैं द्वार का, एक और दून है पाटली दून, और द्वार का बात करें तो एक हरिद्वार है। तो इस कंडीशन में अगर देखा जाए तो BPSC के द्वारा जो आंसर लिया गया है वह गलत लिया गया है। केवल दून BPSC ऑप्शन चुनी है, लेकिन यहाँ पर द्वार भी होगा। इस कंडीशन में देखा जाए तो आप अगर इस पर चैलेंज करते हैं तो आपका एक मार्क बढ़ने की संभावनाएं बन सकती है। अगर आप इस पुख्ता सबूत को लेकर चैलेंज करते हैं, इसका ऑप्शन सही में क्या होगा बोली तो डी हो जाएगा। साथियों हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। देखिए इसका एनसीईआरटी प्रूफ मेरे पास अवेलेबल नहीं हो पाया, लेकिन करंट का बात करें तो आप अगर अपडेट होंगे तो आपको पता होगा भारत में अभी कितना रेलवे जोन है।
जब हम डिवीज़न का बात करते हैं तो आपको अभी 70 डिवीज़न है और 70 डिवीज़न मिला के कुल अभी 19 जोन रेलवे का है। हालांकि आपको बता दें कि BPSC जो आंसर ली है वह एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग ली है। आपको पता है कि एनसीईआरटी प्रतिवर्ष जो है पब्लिक किया जाता है, लेकिन उस पर संशोधन 100% नहीं होता है। अभी फ़िलहाल बात किया जाए 2024 के अकॉर्डिंग ही, तो 2024 के अकॉर्डिंग बात किया जाए तो अभी टोटल कितना है बोलिए तो 19 जोन है। तेईस में भी 19 ही जोन था, है ना। अगर पहले का करंट अगर पुराना देखा जाए, पुराना न्यूज़, तो उसमें आपको बता दें कि रेलवे का 16 जोन था। तो अभ्यर्थी तो लगातार अध्ययन करते हैं, करंट अफेयर से भी जुड़े रहते हैं। तो अभ्यर्थी अगर 2024 में एग्जाम देंगे तो आप समझिए कि जोन कितना मारेंगे। आपको पता है कि सभी लोग विद्यार्थी 19 पढ़ के गए हैं, तो उस कंडीशन में अभ्यर्थी तो सबसे पहले वहाँ पर कंफ्यूज होंगे, है ना, ई ऑप्शन को लेकर कि हम ई मारे कि 16 मारे, क्योंकि उन्हें उन्होंने तो 16 भी पढ़ा था पुराने वाले बुक से, है ना। तो कई ऐसे अभ्यर्थी होंगे जो गहन अध्ययन किए हैं, है ना, उसका ऑप्शन यहाँ पर ई वह ई लगाकर आए होंगे, क्योंकि वह 19 जोन पढ़कर गए थे। और यह बात सही भी है। अगर BPSC को चैलेंज किया जाए एक पुख्ता सबूत को लेकर, है ना, तो आप यहाँ पर रेलवे जोन जो है वह 19 होगा और यहाँ पर अगर, अगर देखा जाए तो एक मार्क यहाँ से भी आपको मिल सकता है। फिलहाल आप कोई भी सबूत मिलता है आपको तो वहाँ पर जाकर आप चैलेंज कर सकते हैं। फिलहाल चैलेंज कैसे करना है इसके जस्ट बाद आपको एक वीडियो मिलेगा, आप उसको देखकर आसानी से समझ सकते हैं और ख़ुद से अपने मोबाइल से चैलेंज कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन साथियों हिस्ट्री का क्वेश्चन है, इटली एकीकरण के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? नाइन्थ क्लास के आ, का बुक जब Ss.t का उल्टाएंगे तो वहाँ पर वर्ल्ड हिस्ट्री में आपको देखने को मिलेगा, है ना। तो वहाँ पर इटली का एकीकरण का जनक किसको माना जाता है? BPSC जो आंसर ली है वो गैरीबाल्डी को ली है, है ना, ग्यूसेप गैरीबाल्डी। लेकिन यहाँ पर ऑप्शन ही गलत है। जब आप इसको ढूंढेंगे तो आपको यहाँ पर मेजनी आंसर मिलने को मिलेगा, देखने को मिलेगा, है ना। तो यहाँ पर अगर आपको एक proof मिलता है तो आप एनसीईआरटी से लेकर जाकर चैलेंज कर सकते हैं। इटली के एकीकरण का जनक जोसेफ मेजनी को माना जाता है। मेजनी का जन्म जिनेवा में हुआ था। दोस्तों देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन को, जो ज्योग्राफी का है। 2001 और 2011 के मध्य बिहार में जनसंख्या की दस की वृद्धि कितनी प्रतिशत हुई थी? यहाँ पर देखा जाए साथियों तो एग्जैक्ट डाटा का अगर बात किया जाए तो एग्जैक्ट डाटा के अकॉर्डिंग जब आपके पास ऑप्शन ई अवेलेबल है, ऑप्शन नंबर ई अवेलेबल है, तो आपको एग्जैक्ट डाटा के साथ जाना होगा, है ना। यहाँ पर देखिएगा कि 10 की वृद्धि जो है आपको बता दें 2001 से 2011 के बीच वह आपको 25.42 है ना, 25.42 परसेंटेज मिलेगा। कहीं पे आपको यह भी देखने को मिल सकता है 25.48 देखने को मिल सकता है, है ना। दोनों ही डाटा सही है, लेकिन जब BPSC यहाँ पर आंसर ली है कि 10 की वृद्धि कितना हुआ है तो यहाँ पर इस पच्चीस पॉइंट जीरो सात लिया है जो कि बिल्कुल गलत है, है ना। तो यहाँ पर साथियों यहाँ पर भी आपका ऑप्शन जो है वह ई चला जाएगा। तो इसके अकॉर्डिंग आप जो है आप प्रूफ लेकर, है ना, वहाँ पर चैलेंज कर सकते हैं। आपको प्रूफ कहाँ से मिलेगा?
तो आपके
लिए हम whatsapp group एक खोल दिए हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर ज्वाइन होइए। आप जैसे कई अभ्यर्थी पहले से वहाँ पर ज्वाइन है तो वहाँ से आपको प्रूफ अवेलेबल हो जाएगा, है ना। वहाँ से प्रूफ लेकर आप चैलेंज कर सकते हैं। इस तरह से लगभग चार से पाँच क्वेश्चन था, है ना, हम आपको दिखाएं। फिलहाल अभी केवल ज्योग्राफी और हिस्ट्री का था, हम पॉलिटी और इकोनॉमी इसके बाद आपको लेकर आएंगे जिस पर आपको चैलेंज करना चाहिए। साथियों ये छोटा सा प्रयास मेरा कैसा लगा, है ना, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। साथ में इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा ताकि आपका एक मार्क बढ़ सके। एक मार्क बढ़ने से आप कई अभ्यर्थियों को पीछे छोड़कर आगे जा सकते हैं।